प्यारे बच्चों, haloalkane और haloarene चैप्टर पे ये हमारा तीसरा लेक्चर है। पहले लेक्चर में हमने नामकरण देखा, दूसरे लेक्चर में से बनाने की विधियाँ प्रारंभ किया, दूसरे लेक्चर में एल्केन से बनाए, तीसरे लेक्चर में हमने एल्कीन से बनाने का तरीका देखा। तीसरे लेक्चर में हमने एक क्वेश्चन छोड़ा था, हमने कहा था अनसेचुरेशन टेस्ट के बारे में, un S A T U R A T I N, unsaturation test. इसमें हमने एक दिया था reaction, reaction with bromine water. अगर हम ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन कराएँ तो क्या होगा, अनसैचुरेटेड कंपाउंड है तो एडिशन रिएक्शन देगा। जैसे सी डबल बॉन्ड सी ले लिए, इस पर हमने बी आर टू का रिएक्शन कराया, B R single bond B R. कैसा होता है इसका colour, wine red, wine red, wine red colour का होता है। इसमें यह पाई बॉन्ड टूटेगा और जो है एक जगह एक बी आर और एक जगह दूसरा बी आर लगेगा, यानी कुछ ऐसा हो जाएगा सी सिंगल बॉन्ड सी, ये तो ऐसे ही था, ठीक, और इस पर लग जाएगा बी आर। ध्यान दें, एक बी आर ऊपर लगेगा तो एक बी आर नीचे लगेगा, ठीक है, एक बी आर ऊपर और एक बी आर नीचे। एंटी एडिशन होता है, इसमें कौन सा एडिशन होता है, एंटी एडिशन होता है, और इंटरमीडिएट बनता है साइक्लिक ब्रोमोनियम आयन। इंटरमीडिएट क्या बनता है, साइक्लिक ब्रोमोनियम आयन। तो इसका wine colour, wine red colour जो है डीकलराइज होता है। अगर ब्रोमीन वाटर के कलर को जो उड़ा दे तो उसे हम कहेंगे कि वह कंपाउंड क्या है, अनसेचुरेटेड है, यानी इसके अंदर पाई बॉन्ड उपस्थित है। तो यह पाई बॉन्ड ब्रेक किया, एक बी आर इस पर, एक बी आर इस पर, एक ऊपर से लगेगा तो एक नीचे से। अगर इस पर अप कर दें तो इस पर डाउन, इस पर अगर अप कर दें तो इस पर डाउन, ठीक, एंटी एडिशन है। अगर यह हमारा कंपाउंड सिस आइसोमर ले लें, सिस आइसोमर ले लें तो क्या मिलेगा, रेसमिक मिक्सचर यहां मिलेगा। सिस आइसोमर ले लें तो रेसमिक मिक्सचर मिलेगा, और ट्रांस आइसोमर ले लें तो क्या T R A N S, trans isomer लिया जाए, ठीक, इसका यानी जैसे हम C H three, C H three कर दें, but two ene H H, trans isomer हो गया, तो यहाँ मीसो मिलेगा। क्या मिलेगा, मीसो आइसोमर मिलेगा। यानी सिस लिया जाए तो रेसमिक मिक्सचर मिलता है, ट्रांस लिया जाए तो मीसो। ये स्टीरियो केमिस्ट्री को जोड़कर प्रतियोगी परीक्षा में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में स्टीरियो केमिस्ट्री को जोड़ करके क्वेश्चन अराइज होता है, ठीक। यहाँ हमने आपको बताया था कि ब्रोमीन वाटर का जब रिएक्शन होगा तो एडिशन रिएक्शन होगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होगा। कौन सा एडिशन है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है। साइक्लिक ब्रोमोनियम आयन इंटरमीडिएट बनता है, एंटी एडिशन होता है, और सिस है तो रेसमिक मिक्सचर और ट्रांस है तो मीसो बनेगा। अनसेचुरेशन टेस्ट, ठीक, ये तो हमारा रहा अनसेचुरेशन टेस्ट का। इस पर हमने प्रश्न किया था कि बताइए कि अगर हम बेंजीन को ले लें तो क्या बेंजीन अनसेचुरेशन टेस्ट देगा? देखिए बेंजीन के पास double bond, double bond, double bond है, अनसेचुरेशन टेस्ट देगा। कहने का मतलब है ब्रोमीन वाटर को डीकलराइज करेगा। तो इस पर अगर हम ब्रोमीन वाटर का बी are to water इसका रिएक्शन कराएं तो निगेटिव नहीं देगा। ऐसा क्यों? इसमें भी तो दिख रहा है पाई बॉन्ड है, तो अगर पाई बॉन्ड टूट जाए तो देखिए यह अपने एरोमेटिक कैरेक्टर को लूज कर देगा। अभी क्या है, double single double single double single है, तो यहां अगर यह अपने पाई बॉन्ड को ब्रेक कर दे तो अपने एरोमेटिक कैरेक्टर को क्या कर देगा, लूज कर देगा, इसलिए अनसेचुरेशन टेस्ट नहीं देगा। चलिए, तो ये तो रहा हमारे पिछले वीडियो में यानी लेक्चर थ्री में जो क्वेश्चन दिया गया था उसका आंसर। इसमें हम चर्चा करेंगे अल्कोहल से, ठीक, अल्कोहल से बनाएंगे haloalkane and haloarene, ठीक, किससे बनाएंगे? अल्कोहल से। तो जरा अल्कोहल ले लें, जैसे मान लीजिए हमने ले लिया C H three C H two O H, ठीक, C H three C H two O H ले लिए, एथिल अल्कोहल, इससे हमको बनाना है क्या, haloalkane, यानी ओ एच को हटाना है और इसकी जगह C L B R I ये लगाना है, ठीक। तो कैसे किया जाएगा, तो देखिए इस पर अगर हम रिएक्शन करा दें पी सी एल फाइव का, किसका, पी सी एल फाइव। देखिए एजेंट को देखने से पता चल जाता है, इस एजेंट को देखा जाए कौन है, पी सी एल फाइव है, तो पी सी एल फाइव जब पांच क्लोरीन रखा है, सी एल फाइव का मतलब क्या, पांच क्लोरीन रखा है, तो जाहिर सी बात है क्लोरीन ही देगा, ठीक है। तो यहां से ओ एच को हटाएगा और सी एल को जोड़ देगा। अब जरा हम एक बार इस पर काम कर लें, क्या बनेगा प्रोडक्ट और किस हिसाब से बनेगा। तो पी सी एल फाइव में हाइब्रिडाइजेशन बता सकते हैं आप, पांच सिग्मा बॉन्ड होंगे, पांच सी एल है तो पांच सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड हो गया फाइव, और लोन पेयर फास्फोरस के आउटर ऑर्बिट में, बाहरी कक्षा में पांच इलेक्ट्रॉन होता है। अब पांचों का यूज कर लिया, लोन पेयर जीरो, टोटल पांच, एस पी थ्री डी, कौन सा हो गया hybridisation, S P three D हो गया। और आप जानते हैं जब एस पी थ्री डी हो गया तो कैसा शेप होगा, T B P, trigonal bipyramidal. जरा बना दें इसका शेप, देखिए बीच में फास्फोरस हो गया और कैटोक्लोरीन है पांच, तो एक दो तीन, तीन क्लोरीन तो ऐसे हो गई, C L C L C L, कितना बॉन्ड एंगल, 120 120 120, ठीक। उसके बाद चौथा जो है ऊपर और पांचवा जो है नीचे, ये देखिए आप सोच रहे होंगे कि इसको इतना लंबा क्यों बनाए हैं। ये देखिए हमारा एक्सियल एक अक्ष की तरह है, एक्सियल ऑर्बिटल है। तो एक्सियल बॉन्ड, इस बॉन्ड को बोलेंगे एक्सियल बॉन्ड, इस बॉन्ड को बोलेंगे एक्सियल बॉन्ड, और यह तीनों हैं इक्वेटोरियल। ये कौन है? इक्वेटोरियल है। तो इक्वेटोरियल बॉन्ड की अपेक्षा एक्सियल बॉन्ड लंबा होता है, यानी ये वाला बॉन्ड लेंथ अगर हम इसको कहें एक्स और इस बॉन्ड लेंथ को वाई कहें, इन तीनों को क्या कहें वाई, तो एक्स की लंबाई क्या है? ग्रेटर देन वाई। ऐसा क्यों? एक्सियल बॉन्ड की लंबाई इक्वेटोरियल की अपेक्षा अधिक होती है क्यों? तो देखें उसके पीछे कारण, उसके पीछे कारण देखिए यहां तो क्या रहा कि जो इक्वेटोरियल है इनके बीच बॉन्ड एंगल 120 है। कितना बॉन्ड एंगल यहां है? 120 डिग्री। यहां बॉन्ड एंगल ये कितना है? 120। यह कितना है? 120, 120, 120, 120। यह तीनों बॉन्ड, क्योंकि ऐसे था ना पी 1 2 3, 120, 120, 120, ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक, 120 डिग्री एंगल हो गया। अब इस पर यह क्या है? लंब है ऊपर से। जब यह इस पर लंब है, परपेंडिकुलर है, तो जाहिर सी बात है कितना डिग्री? 90, 90, 90, तीनों से यह कितने अंश का कोण बनाएगा? यहां से भी बनाएगा 90, यहां से भी 90 और यहां से भी 90। तो 90 अंश का एंगल बना रहा है 90 डिग्री का, यह एंगल 90 डिग्री है, ठीक। अब रिपल्सन होगा, प्रतिकर्षण होगा, उस जब एंगल कम है तो यहां का जो इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है यह इलेक्ट्रॉन भागेगा नीचे की ओर, यह इलेक्ट्रॉन भागेगा ऊपर की ओर। क्यों? टू मिनिमाइज द रिपल्सन, प्रतिकर्षण को कम करने के लिए, चूंकि बॉन्ड एंगल 90 डिग्री है इसलिए प्रतिकर्षण को कम करने के लिए, रिपल्सन को कम करने के लिए यह इलेक्ट्रॉन ऊपर भागेगा और यह नीचे भागेगा। तो यह बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी? समथिंग लार्जर, कुछ लंबी हो जाएगी, ठीक। चलिए अब इस स्ट्रक्चर से इसकी प्रॉपर्टी पर क्या प्रभाव पड़ा इसको जरा देख लें। यानी जब यह हम पता चल गया हमें कि ये वाला बॉन्ड लंबा है, अर्थात इसमें जब हम रिएक्शन में क्या होगा, बॉन्ड ब्रेकिंग और बॉन्ड फॉर्मेशन, पुराने बॉन्ड का टूटना और नए बॉन्ड का बनना, यही ना होता है। पुराना बॉन्ड ब्रेक करता है और नया बॉन्ड बनता है, ठीक। जब इसमें हम बॉन्ड ब्रेकिंग की चर्चा करेंगे तो कौन सा बॉन्ड टूटेगा भाई बताइए? सिंपल सी बात है, यह बॉन्ड लेंथ लंबा है तो यह आसानी से टूट जाएगा, तो यह बॉन्ड ब्रेक करेगा और यह बॉन्ड ब्रेक करेगा। यानी जब इस पर अटैक करने जाएगा यह P C L five ethyl alcohol या अल्कोहल पे अटैक करेगा तो क्या करेगा, इसमें से दो क्लोरीन निकलेगी, यानी एक क्लोरीन ये निकलेगी और एक क्लोरीन ये निकलेगी। तो अब यह क्लोरीन निकली, यहां से OH हटा, ठीक, OH हटा, इसकी जगह क्या लग गया, Cl, OH हट के Cl लग जाएगा, यानी यहां से गायब हो गया O और हाइड्रोजन, एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन निकला और उसकी जगह कौन लग गया, Cl लग गया। तो एक क्लोरीन तो यहां बैठ गई। अब एक क्लोरीन ये बची, यह क्लोरीन इस हाइड्रोजन से मिलके क्या बना देगी, HCl। ठीक, तो जरा बनाएं, चलिए इस स्ट्रक्चर से भाई देखिए स्ट्रक्चर की आवश्यकता क्या है, प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करने में स्ट्रक्चर को देख करके ही गुणों की व्याख्या की जाती है। ठीक, यहां आते हैं, इस जगह पर देखा जाए तो यह OH हटा, इसकी जगह लग गया Cl, तो लिख दें CH3, CH2 और क्या लग गया, Cl लग गया। क्लोरोएथेन, वही हमारा काम था haloalkane. अगर यहां दो कार्बन की जगह एक कार्बन होता तो क्लोरोमेथेन बनता, और ये हाइड्रोजन और एक Cl निकल गया HCl। Arrow पे लिखे तो माइनस HCl और यहां लिखेंगे तो प्लस HCl। और बचा क्या जी, P बचा और तीन क्लोरीन बचा और एक ऑक्सीजन। देखिए हाइड्रोजन Cl से मिल गया HCl और एक Cl आके बैठ गया, तो ये क्या हो गया, POCl3 minus POCl3, phosphoryl chloride. अर्थात इस पर जब हुआ तो हमने काम क्या किया, OH को हटाना था। OH हटाने के लिए हमने क्या लगाया, PCl5, पांच पांच क्लोरीन रखा है तो जाहिर सी बात है क्लोरीन जाएगा और OH को हटाएगा। यहां OH हटा। अब हम जरा एक और देख लेते हैं, PCl3 ले ले भाई, PCl3, इसको देखिए PCl3 को ले लिया जाए तो जब यह रिएक्शन करेगा तो इसमें भी तो क्लोरीन है, ये करा हम भी क्लोरीन लगा सकते हैं, जैसन उदय वैसन भान, न इनके चुरकी न इनके कान। जिस प्रकार का ये है उसी प्रकार का यह भी है, दोनों के जरा मैचिंग कीजिए। ये पांच क्लोरीन लेके चल रहा है, तनी तीन को लिया है, ठीक, तो यह भी जाएगा और OH हटाएगा। इसका निशाना क्या है, OH हटाओ Cl लगाओ। इसका भी काम क्या है, Cl देना। तो यहां से हटाएगा कैसे, तो देखें जरा, हम लिए हैं PCl3, जरा इसमें हाइब्रिडाइजेशन निकालिए। फास्फोरस है, क्या क्लोरीन, एक दो तीन क्लोरीन, ठीक, तीन क्लोरीन है तो क्लोरीन एक बॉन्ड एक बॉन्ड एक बॉन्ड। फास्फोरस के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन, पांच। क्या का यूज किया जी, एक दो तीन, बचा क्या दो।
यानी सिग्मा बॉन्ड तीन, लोन पेयर दो, टोटल दो करें एक ना, पेयर एक हो गया, दो इलेक्ट्रॉन है एक जोड़ा, टोटल चार, एस पी थ्री, अमोनिया की तरह शकल हो गई इसकी, यानी फास्फोरस एक दो तीन और एक lone pair, pyramidal C L C L C L, यही ना हुआ जी। पी सी एल थ्री का रिएक्शन करा रहे हैं तो ये हो गया पिरामिडल और C L C L C L लग गया। इसमें क्या होगा देखो, इसमें जैसे उसमें तो हम बताए थे कि P था एक दो तीन चार पांच, ये क्लोरीन और ये क्लोरीन, एक्सियल बॉन्ड कुछ लंबा था इसलिए निकल गया, या एक्सियल बॉन्ड कुछ लंबा था इसलिए रिमूव हो गया। यहां कैसे होगा तो यहां चर्चा करें हम तो देखो यह एक इलेक्ट्रॉन, यह एक इलेक्ट्रॉन, यह है क्लॉक एंटी क्लॉक, यह क्लोरीन निकलेगा तो यह भी तो वैसा ही है, यह भी निकलेगा और यह भी तो वैसा ही है, ये क्यों नहीं निकलेगा, यह भी निकलेगा। तीनों की कंडीशन क्या है, सेम है, तो तीनों निकलेंगे, यानी यह जो है पी सी एल थ्री तीन क्लोरीन एटम को देगा। तो क्या क्लोरीन निकलेगी यहां से, तीन क्लोरीन। अब तीन क्लोरीन निकला और यहां से ओ एच हटाएं तो इसके हम तीन मॉलिक्यूल लें प्लस, तो क्या बनेगा देखो जरा, या तीन हम एथिल अल्कोहल ले लिए, एक क्लोरीन गया तो ये हो गया C H three C H two और ये लग गया सी एल। दूसरा वाले पर भी ये लग गया तो कै ठो बन जाएगा, तीन ठो। तीनों क्लोरीन का खेल खत्म, या तीनों क्लोरीन खेल लिए, ओ एच हटाए सी एल लगा, फिर दूसरे मॉलिक्यूल में ओ एच हटाए सी एल लगा, तो तीनों क्लोरीन हो चुका है। अब बचा यहां पी, यहां क्या बचा जी, तीन हाइड्रोजन बचा और तीन ऑक्सीजन बचा ना, तीन हाइड्रोजन तीन ऑक्सीजन एक फास्फोरस। कभी नाम सुने होंगे H three P O three, इसका स्ट्रक्चर भी तुमने ड्रा किया होगा, एच थ्री पी ओ थ्री और H three P O four ना, H three P O four क्या नाम है, आर्थो फास्फोरस एसिड, फास्फोरिक और ये फास्फोरस। इसमें जो है यह कंपाउंड को बताया गया था, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें तीन हाइड्रोजन दिख रही है, लेकिन एक हाइड्रोजन डायरेक्ट किससे जुड़ती है, फास्फोरस से। इसकी क्षारकता कितनी है, दो, केवल दो ही हाइड्रोजन ऐसे हैं जो एसिडिक इन नेचर हैं, और तीसरी हाइड्रोजन जो फास्फोरस से जुड़ती है वो एसिडिक इन नेचर नहीं होती है। यह ट्राई बेसिक है, इसमें से तीन एच प्लस निकलेगा, और यह डाई बेसिक है, इसमें से दो एच प्लस निकलेगा।
बहुत बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछता है H three P O three का तुल्यांकी भार बताएं। तो तुल्यांकी भार जब निकालते हैं तो इसके अणुभार में तीन से नहीं दो से डिवाइड करते हैं, दो से भाग देते हैं। और यहां पर इसके अणुभार में कैसे भाग देते हैं? तीन से, क्योंकि तीनों हाइड्रोजन निकल जाते हैं और यहाँ दो ही हाइड्रोजन निकलता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड है ये H three P O three. इसका स्ट्रक्चर आप देखे होंगे, पी एक दो तीन, हाइड्रोजन हाइड्रोजन, और एक हाइड्रोजन डायरेक्ट किससे जुड़ेगा? एक हाइड्रोजन डायरेक्ट फास्फोरस से जुड़ता है। Single bond single bond single bond single bond double bond हो। ये हाइड्रोजन तो एसिडिक इन नेचर है, H plus बनेगा क्योंकि इसकी दोस्ती ऑक्सीजन से है। ये हाइड्रोजन H plus बनेगा क्योंकि इसकी दोस्ती ऑक्सीजन से है। ये हाइड्रोजन H plus नहीं बनेगा क्योंकि यह फास्फोरस से है ना। तो ये दोनों निकलते हैं। डाइबेसिक एसिड है, द्विक्षारकीय अम्ल है, ठीक। चलिए तो हम यहां देखें कि तीनों PCl3 का रिएक्शन कराएं तो जरा हम यहां रिएक्शन लिख दें तो कै मॉलिक्यूल आएंगे जी? तीन मॉलिक्यूल आएंगे। तो जब हम बैलेंस इक्वेशन बनाएंगे तब ऐसे हम बना दें, यहां क्या हो गया, C H three C H two और ये लग गया सी एल, ठीक। और यहां तीन, ध्यान में बैठाना, तीन मॉलिक्यूल, तो क्या निकलेगा? Minus H three P O three, orthophosphorous अम्ल। क्या बन जाएगा? आर्थोफास्फोरस अम्ल। पी ओ फोर कर दे तो फास्फोरिक, पी ओ फोर कर दे तो क्या हो जाएगा? फास्फोरिक। यहीं पर एक चीज और देख लो, H two S O three और H two S O four, H N O two और एच एन ओ थ्री और H three P O three, H three P O four. जब यह <clears throat> ऑक्सीजन ज्यादा रखा है, सल्फर से सल्फ्यूरिक, नाइट्रोजन से नाइट्रिक, फास्फोरस से फास्फोरिक, फास्फोरिक नाइट्रिक सल्फ्यूरिक। और जब एक ठो कम रखा है इससे तो अस लगेगा, सल्फ्यूरस नाइट्रस, नाइट्रोजन से नाइट्रस और ये फास्फोरस। देखो sulphurous sulphuric, nitrous nitric, phosphorus phosphoric. ये फास्फोरस अम्ल हो गया या फास्फोरिक अम्ल हो गया, वही कहें आर्थो फास्फोरस, आर्थो फास्फोरिक। यही पता एक हाइड्रोजन डायरेक्ट किससे जुड़ता है? फास्फोरस से। यही ध्यान देने योग्य बात इसमें थी, ठीक। चलिए तो यहां बन गया minus H three P O three. एक और रिएक्शन कराते हैं इस पर। चलिए यहां अगर हम इस पर रिएक्शन करा दें S O C L two का, S O C L two, जरा इसका स्ट्रक्चर खींचो। S double bond O single bond C L single bond C L, S O C L two. इस पर S O C L two की क्रिया करा दी जाए तो देखो यह क्लोरीन निकलेगा, यह क्लोरीन निकलेगा, दोनों एक जैसे हैं, ठीक। और खेल कहाँ होना है, यहां पर होना है। यह क्लोरीन जाएगा इस जगह बैठ जाएगा तो बन जाएगा C H three C H two C L, एक हो गया, बन गया, यानी ये ओ एच हटा सी एल जाके बैठ गया। अब ध्यान दें इसमें से निकला क्या, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन जाएगा तो बताओ इतने में से किसे पसंद करेगा, सी एल को, तो एच और सी एल मिलके हो जाएगा माइनस एच सी एल, ठीक। उसके बाद देखो यह ओ बचा, यस ओ और एक ओ मिलके S O two minus S O two, ठीक। थायोनिल क्लोराइड, इसका नाम है थायोनिल क्लोराइड। तो यहां हमें जो प्राप्त हुआ, इसमें जो हमें प्राप्त हुआ, तो हमने देखिए बनाया कैसे, पी सी एल फाइव लिए, दो क्लोरीन निकली इसमें से, तो दो क्लोरीन में से एक क्लोरीन ओ एच को हटा के बैठी और एक क्लोरीन क्या किया, एच सी एल निकाल दिया। अब बचा ओ और P, P O C L three निकल गया। दूसरा क्या हुआ कि यहां जो है हमने लिया पी सी एल थ्री का, तो तीनों क्लोरीन निकलेगा, तो तीन मॉलिक्यूल ले लें, तो तीन ओ एच हटा और उसकी जगह सी एल लग गया, क्लोरोएथेन बन गया, और ये हो गया H three P O three, phosphorus acid, orthophosphorus acid. उसके बाद जो है S O C L two का कराए, ओ एच हटा, एक सी एल तो लग गया, एक एच और C L, H C L हो गया। उसके बाद एस ओ और एक ओ, एस ओ टू, इन तीन रिएक्शन को हमने बनाया। इस सबके पास क्लोरीन है, चेहरा देख करके ही पता चल जा रहा है किस काम का ये है। जैसे खुरपी, खुरपी देखोगे तो जान न जाओगे घास गढ़ने के काम आ रहा है, खुरपी से कपड़ा तो सिलोगे नहीं। सुई, सुई देखने से पता चल जाता है कि हाँ सिलने के काम आ रहा है, बटन को टाकने के काम आ रहा है। उसी तरीके से यह क्लोरीन रखा है तो क्या करेगा, क्लोरीन ही ना देगा। सर पर अमरूद लेकर जा रहे हो तो क्या चिल्लाओगे, अमरूद ले लो, अमरूद ले लो, ये तो कहोगे नहीं दही ले लो, दही ले लो, दही ले लो, है? तो उसी तरीके से यह क्लोरिनेटिंग एजेंट हो गया, यह क्लोरीन देगा, यह भी क्लोरीन देगा और यह भी क्लोरीन ही देगा। इन तीन तरीकों से हमने बनाया। अब हमारा टारगेट यहां ये है, प्रश्न ये है, इन तीनों में बेहतर कौन है?
ठीक, इन तीनों में सबसे बेस्ट रिएक्शन कौन होगा? तो देखो सबसे बेहतर ये होगा। ऐसा क्यों? तो देखो यहां जब तुम पात्र लोगे, इस पात्र में तुमको डाल दिए क्या, EtOH, ठीक, इसको ले लिए। इसी पात्र में तुमने मिलाया SOCl2, अब आ गया यहां SOCl2, ठीक। इन दोनों ने रिएक्शन किया, इन दोनों के रिएक्शन से हमें क्या प्राप्त हुआ? हमें प्राप्त हुआ क्लोरोएथेन। क्या मिला? Chloroethane ETCl, ethyl chloride, और क्या निकला? HCl, और क्या निकला? SO2। देखो SO2 gas है, आसानी से रिमूव हो जाएगा, HCl आसानी से रिमूव हो जाएगा। तो जब रिएक्शन के वेजल से, रिएक्शन के बर्तन से SO2 निकल गया, HCl निकल गया, तो हमें क्या मिला? ETCl। यानी इससे क्लोरोएथेन या haloalkane बनाना आसान रहेगा क्योंकि यही प्राप्त होगा। इसमें जब करोगे तो क्या होगा? H3PO3 भी बर्तन में रहेगा। इसको लेंगे तो हमारे पात्र में क्या होगा? ये तो रहेगा ही, और दूसरे वाले को देखें H3PO3 भी इसमें होगा। अब इसको अलग करना होगा तब ना हमें यह प्राप्त होगा, तो सेपरेशन में भी कुछ काम करना पड़ जाएगा, पृथक करना पड़ेगा क्योंकि यह साइड प्रोडक्ट भी है। इसमें करें तो POCl3 भी साइड प्रोडक्ट रहेगा, यानी पहला वाला रिएक्शन PCl5 से कराएं तो हमें साइड प्रोडक्ट मिलेगा कौन? POCl3। इसको सेपरेट करके तब यह प्राप्त करना होगा। दूसरे वाले में देखें तो साइड प्रोडक्ट H3PO3 यह अभी हमारे सामने रहेगा, तो इसको भी सेपरेट करना होगा। और तीसरे वाले में यह गैसियस है, आसानी से रिमूव हो जाएंगे, तो हमें क्लोरोएथेन प्राप्त होगा। ठीक, चलिए ये हम बनाए haloalkane किससे? अल्कोहल से। हम जरा इसी को यूज कर लें, इस्तेमाल कर लें इस पर। जैसे मान लीजिए हमने दे दिया R single bond C double bond O single bond O H ना, R single bond O single bond C। अच्छा एक चीज और देखिए बताना भूल गए, आर ओ एच पर जब रिएक्शन कराए थे SOCl2 का, तो यहां बना R C L, R C L बन गया। अब धन क्या हो गया? SO2 धन HCl, यही ना हुआ, H इसकी जगह Cl लग गया, RCl धन। यह कौन सा रिएक्शन है, बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, इसका पीछे चर्चा किए हैं, कौन सा रिएक्शन है हमें ये बताइएगा, उस पर अगले वीडियो में बात करेंगे हम, कौन सा रिएक्शन है इसको आप बताएंगे। ठीक, चलिए हम इसको जरा अप्लाई कर दें। इस पर मान लीजिए हम रिएक्शन करा दिए SOCl2 का, किसका करा दिए, या कार्बोक्सिलिक है, SOCl2 का रिएक्शन करा दिए, क्या होगा?
सेम वही चीज है, देखो इसको बीमारी है क्या, सीएल देने की, कह रहा है हमसे दो को सीएल मांगोगे तो हम दे देंगे। और कहा OH को बीमारी है कि जैसे ही देखेगा इसको हटाएगा। बात समझ रहा है? जैसे कुत्ते को देख लो, बिल्ली को देखते ही दौड़ा लेता है, उसको बीमारी है बिल्ली को झपट्टा मारने के लिए, ठीक, दौड़ाने की। तो उसी तरीके से जब देखेगा OH को तो तुरंत आक्रमण करेगा, इसको बाहर करने का प्रयास करेगा। तो क्या हो जाएगा, यहां से OH हटा, बचा क्या, R single bond C double bond O, यह भी कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। यहां से सी डबल बॉन्ड ओ हो गया और यहां लग गया क्या, सी एल हो गया। और क्या बनेगा जी, प्लस एक एच और एक सी एल, एच सी एल, और क्या बनेगा जी, एस ओ, तो हो जाएगा प्लस एस ओ नहीं एस ओ टू, ठीक। ये हमारा फाइनल रिएक्शन हो गया, एसिड हैलाइड बन गया, एसिड क्लोराइड, ठीक। अगर हम इसकी जगह ये बेटर हम इसको क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये सब गैसियस से रिमूव हो जाएंगे, ये हमारा बच जाएगा। अच्छा रिएक्शन है ये। अब हमको जरा बताओ इसको सॉल्व करना, हमने दे दिया, ठीक, double bond O O H, ठीक, इस पर हम रिएक्शन कराए हैं पी सी एल फाइव का, इसको बताना क्या बनेगा, ठीक, और साइड प्रोडक्ट भी बनाना। उसके बाद फिर हम यहां दे दिए ओ एच, अब इस पर जो है रिएक्शन कराना पी सी एल थ्री का, क्वेश्चन मार्क, बताना क्या बनेगा। यह है अल्कोहल ब्यूटेन टू ऑल और ये है एक दो तीन प्रोपेनोइक एसिड, प्रोपेनोइक एसिड। इन दोनों को बताइएगा। अगले वीडियो में हम फिर चर्चा करेंगे बनाने की विधि पर ही, और लास्ट फाइनल रहेगा हैलोजन से बनाना, ठीक।